प्रिये विधार्तियों, RCI Education Abban Surgi Online Class में आप सभी विधार्तियों का, संस्कित साहिते के विधार्तियों का स्वागत है, आप इस वीडियो के माध्यम से प्रिये विधार्तियों आप अच्छी तरहें, इन नोट्सों को, इन चंदों के टोपिकों को आप अच्छी तरहें अप का जो अपना टोपिक रहेगा प्रिये विधार्तियों, दूसरा चंद है वसंतिल्का चंद, यह वसंतिल्का जो चंद है, इसका जो लक्षन है, उक्ता वसंतिल्का तब जा जगाउगा है, यानि वसंतिल्का चंद, किस श्लोक में होता है, कि उक्ता मानी कहलाता है वसंतिल वसंद तिलका चंद कहलाता है क्या कि जिस चंद में तगाने, भागाने, जगाने और जगाने और दो गुरु वर्ण होते हैं, वहाँ पर होता है वसंद तिलका चंद, वहाँ पर क्या होता है वसंद तिलका चंद, इसको आपको अच्छी तरह हिंदी में लिखवा देते हैं आर्थे लिख्वा देते हैं आर्थे वसंतिल का छंद में प्रतेक चर्ण में प्रतेक चर्ण कहिए दो चाहे पाद कहिए दो सलोकस चतुल थांस भाग पाद इती करते दि यानि इस लोकर चोथा भाग चर्ण में प्रतेक चर्ण में प्रतेच्रणमी तगने प्रिये विद्धार्तियों सुत्तर के आधारपा आपस लगा सकते हैं कि तगन का कौन सा चिन होता है ये मा ता ता राजे ता राज ता का दीर्ग रा का दीर्ग और लगू ता राज तगने भगने भेगेने ये मा ता राजे भाने से भाने से जगने ये माता रा जैभान जभाने जगने फिर जगने फिर जगने ओई लगू दीर्ग लगू तथा दो गूर्ण वर्ण होते हैं आते हैं इसके प्रतेक चरण में प्रतेक चरण में चौदे वर्ण होते हैं आते हैं ये हैं समवरत्चंद है समवरत्चंद कैसे है क्योंकि इसके प्रतेक चरण में चौदे वर्ण होने से इसको समान माना है सम को मतलब समान आर्दिसम जिसमें पहला तीसरा और दूसा चोतर समान हो जिसे विशम जिसमें चारों विशम हो तो वह विशम वरत होता है अथा ये सम वरत है प्रिविदारता आप समझें ति इसकी जो परिवासा है इसका जो लक्षन है उपता वसन तिलका तब जा जगवगई तब जा तगान, भगान जगान फिर जगान और दो गुरु वर्ण वसन तिलका चंद में प्रतेक चंड में तगान, भगान, जगान जगान तता दो गुरु वर्ण होते हैं आता है इसके प्रतेक्षण में चोदे वर्ण होते हैं समझ गई होंगी इसका जो आपन उधार लिखेंगे अभी उधार लिखेंगे देखें आप उधार इसका उधारन है इसका उधारन इसका उधारन है आप देखिए यह तो पहला चर्ण हो गया दूसरा चर्ण है गोयम गोयम निगुहती निगुहती गुणान प्रक्ठी करोती यह दूसरा चर्ण हो या आपद गतम आपद गतम चै ने जहाती ने जहाती दराति काले काले सत्मित्रम लक्षणम इदम प्रवेदन्ती प्रेवदन्ती संतह यह दूसरा चर्ण है यह दूसरा चर्ण में देखिया आप दीर्ग दीर्ग और लगुह यह हो गया तगण यह क्या हो गया तगण यह माता राजय तगण फिर भगण दीर्ग लगू लगू यह हो गया भगण फिर जगण फिर जगण लगू दीर्ग लगू यह हो गया जगण यह हो गया जगन फिर लगू दीर लगू यह भी जगन और यह हो गए दो गुरु वर्ण। क्योंकि लगू को भी गुरु मान लिया जाता है। इस प्रकार से इसे गुरु को दो हर लगू को एक दो चार पांच। यह तो इसे मानने जाता है लेकर वैसे अपने अकसर गिनेंगे इसके वर्ण गिनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, तो चौदे वर्ण होगे इसमें, चौदे ही इसमें, और चौदे ही इसमें, इनमें भी अग हो गया तगण, क्या हो गया तगण, फे दीर्ग, लगू, लगू, ये हो गया भगण, ये क्या हो गया भगण, ये लगू, दीर्ग, और लगू, ये हो गया जगण, लगू दीर्ग लगू यह हो गया जगन और ये गुरू गुरू ये दोनों गुरू गुरू नहीं वर्ण हो गया इसी प्रकार से इसमें है दीर्ग दीर्ग और लगू यह हो गया इसमें दीर्ग लगू और लगू एक ही हो गया लगू दीर्ग लगू एक ही हो गया और ये गुरू गुरू एक ही हो गया इस प्रकार से चौदे इसमें हो गई चौदे इसमें हो जाएंगी लगू दीर्ग हो गया दीर्ग और लगू दीर्ग लगू लगू एक ही हो गया लगू दीर्ग लगू एक ही हो गया और ये गुरू गुरू गया प्रिये विद्धारतिया आप समझ गई होंगे कि जो वसंतिल का जो चंद है ये सम्वरत चंद है क्यों है चंद क्योंकि इसमें प्रतेक चरण में चतू दसे वर्णा संती प्रतेक चरण में चोदे वर्ण है इसलिए इसको क्या मानेंगे शम्वरत चंद मानेंगी इसी का उधारण एक और भी है एक और लिखेंगे इसका उधार्ण जो आपके अच्छी तरह और भी समझ में आएगा उधार्णों को आप उतारते रहें उधार्ण को लिखते रहें जिससे आपके अच्छी तरह समझ में आजाए उध्योगिनम उध्योगिनम पुरुश सिंग्य उपयती उपयती लक्षमी ही कितने वर्ण होगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारे बारे तेरे और चोदे ये पहला चरण हुआ पहला चरण हुआ दूसरा जो चरण है उसमें जो मात्राएं है वो भी वोई चोदे ही मात्राएं रहेंगी दैवेन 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 देयम इती कापुर्शह कापुर्शह वदन्ती इसमें वोई चोदे वर्ण है इस प्रकार से अगला है दैवेन दैवेन नीहत्ये नीहत्ये कुरू कुरू पौरुश पौरुश आत्म सक्त्या इसमें चोदे वर्ण है और यतने कृती कृत्या यतने किरते यदी नेशिद्यती यदी नेशिद्यती यती नेशिद्यती कौ अत्रे कौ अत्रे दो से है इसमें वी चोदे वर्ण है प्रिये विद्धार्ट देखिया जैसे देवेंश उद्ध्योगिनम उद्ध्योगिनम पुर्शम इसमें रहेगा दीरगे दीरगे और लगू तगण फिर है दीरगे लगू लगू इसमें हो गया भगण क्या हो गया भगण और इसमें लगू दीरगे और लगू इसमें हो गया जगण और इसमें लगू दीरगे लगू इसमें वो जगण है और इन दोने में हो गया गूरू गूरू इस प्रकार से प्रिय विद्धार्ट आप समझ गई होंगी कि ये जो छंद है ये समवरत छंद क्यों माना गया क्योंकि इसके प्रतेक चरण में चोदेवर्ण है प्रतेक चरण में चोदेवर्ण होने से इसको समवरत छंद माना गया और इसमें तगण भगण जगण जगण और गुरू गुरू वार्ण प्रतेक चरण में है इसलिए चोदेवर्ण होने से इसको समवरत छंद माना गया ऐसे दूसरे जो चरण है उसमें वे ऐसे वर्ण है जैसे दीर्ग और लगू ये क्या होगया तगण अईसे इसमें है दीर्ग इसमें जो है देखिया दीर्ग लगो लगो इसमें हो गया आपका भगड़ लगो दीर्ग लगो इसमें हो गया आपका जगड़ और लगो दीर्ग लगो इसमें हो गया आपका जगड़ और ये गुरू गुरू इसी प्रकार से तीसरे में इसी प्रकार से चोथे में ऐसे आपके सामने प्रतेक चरण में कितने वर्ण हो गई चोधे चोदे होने से इसको क्या माना है समवरच्छन माना है जैसे अगले अगला जो तीसरा जो पाद है तीसरा जो चर्ण है यह पहला और दूसरा तीसरा में है दीरग दीरग लगू यह हो गया फिर दीरग लगू और लगू एक यह हो गया है एक लगू दीरग और एक लगू एक यह हो गया एक पॉरस दीर्ग दीर्ग लगू दीर्ग लगू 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 दीर्ग लगू फिर पौरस लगू दीर्ग लगू एक ही यह हो गया और यह हो गया दीर्ग और दीर्ग यह हो गया ऐसे ही इसमें है लगू नहीं दीर्ग दीर्ग और लगू एक ही यह हो गया इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि वसंतिल का चंद सम्वरत चंद है क्योंकि इसके प्रतेक चर्ण में चोधे वर्ण है प्रतेक चर्ण में चोधे वर्ण होने से इसको सम्वरत चंद माना है जिसका जो पहला उदाण था वो था पापान निवारिये तिजोये यतोही ताय गोयम निगुहती गुणान पकटे करोती आपत गतम ने जहाती ददाति काले सत मित्र लक्ष्णम इदम प्रवदंती संतह इस प्रकार से प्रेविधारतियो जो आपको वीडियो के माद्यम से बताया जा रहा है इसको आप हर्स के साथ उमन के साथ पढ़ें लिखें और याद भी करें ये आज का वीडियो आपका इतना ही रहेगा धन्यवाद